हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से एक ऐसे समस्या के बारे में बात करने वाला हूं जो कि हमारे पशुपालक भाइयों के लिए अत्यंत जरूरी है। अगर आपके पास कोई ऐसी गाय की बछिया है या फिर भैंस की पड़िया है जिसका उम्र तीन साल या फिर चार साल के आसपास हो चुका है और वह अभी तक हीट में नहीं आई है, या फिर आपका पशु बच्चा दे चुकी है और बच्चा देने को एक साल हो चुका है और वह अभी तक हीट में नहीं आई है, तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसा देसी फार्मूला बताने वाला हूं जिससे आप आसानी से अपने गाय या भैंस को हीट में ला सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के लास्ट तक। तो देखिए, अगर आपकी गाय या भैंस हीट में नहीं आ रही है तो सबसे पहला काम आपको करना है पशु के पेट के कीड़े मारने की दवा देनी है। जी हाँ, पशु का डिवॉर्मिंग करना है और पेट के कीड़े मारने के लिए हमेशा ब्रांडेड दवा का ही उपयोग करना है। किसी भी लोकल कंपनी का और घटिया दवा का उपयोग कभी नहीं करना है, क्योंकि लोकल कंपनी का दवा मात्र 10 से 20 परसेंट ही काम करता है। इसीलिए हमेशा आपको ब्रांडेड दवा का ही उपयोग करना है। और ब्रांडेड दवा में मैं आप लोगों को दो दवाओं का नाम रिकमेंड करने वाला हूं। पहला दवा का नाम है निलजान और दूसरे दवा का नाम है जेनविट। निलजान में ऑक्सीक्लोजानाइड और लेवामिसोल का कॉम्बिनेशन होता है और जेनविट में क्लोसांटेल का कॉम्बिनेशन होता है। और निलजान आपको यहाँ पर लेना है वन एम एल प्रति तीन के जी बॉडी वेट के हिसाब से, यानी कि आपका अगर पशु तीन क्विंटल का है तो आपको सौ एम एल का उपयोग करना है। और जेनविट का यहाँ पर उपयोग करना है वन एम एल प्रति टेन के जी बॉडी वेट के हिसाब से, यानी कि 10 किलो के पशु को आप एक एम एल देंगे, यानी कि तीन क्विंटल के पशु को आपको 30 एम एल देना है जेनविट को। अगर आपको बेहतर रिजल्ट लेना है तो इन्हीं दो दवाओं में से किसी एक दवा का उपयोग करना होगा। जी हाँ, दोनों दवाओं में से किसी एक दवा का ही उपयोग करना है। और इसको जब भी देना है, पशु पांच घंटे पहले भूखा होना चाहिए और पांच घंटे बाद भी भूखा होना चाहिए, यानी कि खाली पेट ही देना है। अब हम लोग बात करेंगे इसके देसी नुस्खे के बारे में। तो देखिए, देसी नुस्खे में सबसे पहले हमें लेना है मेथी। जी हाँ, जो मेथी दाना होता है उसको देखिए, मेथी गर्म तासीर का आहार है, इसमें बहुत अच्छा मात्रा में प्रोटीन का स्रोत होता है। इसके अलावा कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम का भी इसमें बहुत अच्छा स्रोत होता है। मेथी का आपको यहाँ पे 50 ग्राम से लेकर 100 ग्राम का उपयोग करना है। अगर आपकी बछिया है या फिर पड़िया है तो उसमें 50 ग्राम का उपयोग करना है और गाय या भैंस है तो उसमें 100 ग्राम का उपयोग करना है। और इसका उपयोग कैसे करना है, तो शाम के टाइम में आप इसको भिगो दीजिए पानी में और सुबह में इसको एकदम सुबह में खाली पेट खिला दीजिए। और साथ ही साथ आपको मिनरल मिक्सचर का भी उपयोग करना है। मिनरल मिक्सचर भी सेम डोज में उपयोग करेंगे। बछिया और पड़िया के लिए 50 ग्राम और एक गाय या भैंस के लिए 100 ग्राम। मिनरल मिक्सचर में आप यहाँ पे एग्रीमिन फोर्ट ले सकते हैं, चिलेटेड एग्रीमिन फोर्ट ले सकते हैं, या फिर मिनफा गोल्ड का उपयोग कर सकते हैं, या फिर किसी भी अच्छी कंपनी का एक मिनरल मिक्सचर का उपयोग करना है। इन दोनों चीजों को आपको लगातार 20 दिन तक खिलाना है। 20 दिन के बाद इसको रोक देना है। ये खिलाने के बाद आपकी गाय या भैंस अगले 10 से 15 दिनों के बीच में बिल्कुल हीट में आ जाएगी और हीट में आने के साथ साथ गाभिन भी रुकेगी। धन्यवाद।